Hello friends, welcome back to Locaine Talks मैं आज आपको file transfer का एक तरीका बताऊंगा क्योंकि बहुत लोग की request थी कि PC से mobile में या फिर mobile से PC में files को transfer करना हो तो कैसे करें तो इस वीडियो में आज हम यही देखेंगे मैं आज आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे कि आप mobile से PC में या फिर PC से mobile में कुछ transfer करें तो कैसे करें पहला जो तरीका है वो है file transfer protocol इसमें क्या होता है कि आपको किसी file manager की requirement होगी जो FTP यानि file transfer protocol support करता हो reference के लिए मैं आज आपको यहाँ पे जो file manager use करके दिखा रहा हूं वो है solid explorer solid explorer free है आप use कर सकते हैं कोई भी file manager आप use करें जिसमें आपको यह FTP support मिल जाए तो है उसके description में आप देख सकते हैं मिल जाएगा जहां भी लिखा हो FTP वही वाला file manager आप download कर लें यह काम हो गया आप इसको open कर लें उसके बाद आप देखेंगे left side में top में जो तीन line दिख रही है जो इसका menu है यहाँ जाएं और नीचे की तरफ आपको दिखेगा FTP server by default जो FTP server होता है वो inactive होता है तो आप उसे tap कर देंगे और आपको मिल जाएगा एक server address इसके बाद आप laptop में जाएं और अपने laptop और mobile को दोनों को एक ही network से wifi से connect करने reference के लिए मैंने अपने phone के hotspot से इनको use किया हुआ है और आप देख सकते हैं यहाँ पर no internet लिखा है क्योंकि मैंने data को off कर दिया है इसलिए कहीं किसी के पास data ना हो और उसका data उड़ जाए तो आप उसके टाइप करना है टाइप करने के बाद आप जैसे ही उसको enter करेंगे तो आप उसको देखेंगे कि वह आपका जो phone है phone की जितनी भी files होंगी आपकी screen पर आ जाएंगे तो यह आपके phone का पूरा पूरा जो file system हो यहाँ पर show होने लगेगा तो यहाँ से easily आप phone की जो files है वो laptop में transfer कर पाएंगे reference के लिए मैंने एक test folder बनाया है यह ताकि मैं आपको यहाँ पर laptop से phone में और phone से laptop में transfer करके दिखा सको तो यह देखे phone का folder हो गया और यह laptop का folder हो गया तो चलिए अब देख लेते हैं बागी चलिए transfer करके देख लेते हैं तो यह एक video song है इसको मैं transfer कर देता हूँ phone में तो phone के folder में जाएंगे और वहाँ पे यह जो जैस folder है मैंने इसको यहाँ ले रखा है कि आप laptop से phone में कैसे transfer करें अब दूसरा तरीका भी वही simple है कि phone से laptop में कैसे transfer करें वही अब file को copy करें phone वाली को और laptop की किसी folder में जाके उसे paste कर दें और drive में जाके paste कर दें जो file थी हमारी phone से laptop से phone में transfer हो गए यह चलिए अब phone का एक folder लेते हैं यह wallpaper folder और इसको हम copy करके देख लेते हैं अपने PC में तो PC के test folder में जाते हैं और यहाँ paste कर देते हैं जैसे यह आप paste करेंगे तो यह आप instantly देखेंगे यहाँ पे file transfer होके PC में आ गई तो जो दूसरा method है file को transfer करने के लिए वह एक application जो application है share it तो यह Chinese application है मैं इसे आपको recommend नहीं करूंगा लेकिन आपको बहुत urgent है file को transfer करना ही है phone से PC में या PC से phone में तो आप इसको use कर सकते हैं in case of any urgency otherwise मैं recommend नहीं करूंगा बाकी transfer का तरीका बिलकुल simple है जैसे आप phone में transfer करते है एक दूसरे phone को वैसे ही आप यह PC to phone भी transfer कर पाएंगे तो एक तरीका था अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो अगर informative लगी हो तो इसे like करें और चैनल को subscribe करना ना भूले धन्यवाद